Vikrant Massey का character in Sector 36 mind blowing, but क्या मूवी भी माइंड ब्लोइंग है? ट्वेल्थ फेल में इंस्पिरेशनल कैरेक्टर, हसीन दिलरुबा में एकदम चालाक एंड नाउ Sector 36 में एक सीरियल किलर। सो अगर पूरव झा वर्सेटैलिटी के स्टूडेंट है then Vikrant Massey versatility के प्रिंसिपल हैं यार। तो हाँ, देख ली है मैंने Sector 36, जिसकी वजह से दिल शॉक में है, दिमाग हिल चुका है, आंखें हैरान है, कानों में तोबा तोबा हो रही है, क्या सुन लिया क्या देख लिया। डामर वेब सीरीज अगर आपने देखी होगी जिसमें 100% आप डिस्टर्ब हुए होगे, वेल इस मूवी में 110% डिस्टर्ब हो जाओगे। तो स्ट्रिक्ट वार्निंग, बच्चों के लिए ये मूवी बिल्कुल भी नहीं है। If you don't know, इस मूवी की कहानी रियल इवेंट्स पर बेस्ड है। निठारी कांड जो हुआ था नोएडा के अंदर, हाउस ऑफ हॉरर। हुआ कुछ ऐसा था, एक आलीशान हवेली की दीवारों ने डर की सिसकियों के बाद ऐसी खामोशी सुनी थी जिसका शोर बहुत ज्यादा था। बस उसी हवेली में आपको ये मूवी ले जाने वाली है, जहां पर आपका वेलकम करेगा उस हवेली का नौकर जो देखने में एक कॉमन इंसान लगता है, बट बहुत ही जल्द वो अपने ऐसे रंग दिखाएगा जिसको आप देख पाओगे, सुन पाओगे और 100% डिस्टर्ब हो जाओगे। मात्र 2 घंटे के आसपास की ये मूवी है, तो आलतू फालतू ड्रामा कुछ नहीं दिखाती, सीधा मुद्दे पर आती है जो है आपके रोंगटे खड़े कर देना। एंड मूवी को देखने का है बस एकमात्र नियम, अगर आप जानते हो मानते हो राक्षस से ज्यादा खतरनाक एक इंसान होता है जो हम सबके बीच रह सकता है, देन यू आर वेलकम इस मूवी को देखने के लिए। बस अगर आपकी फटती है देन इस मूवी से दूर ही रहना। जो जो इवेंट्स हुए थे रियलिटी के अंदर उसको दर्शाया जाता है बहुत ही ब्रूटल अंदाज में, जिसमें मनी की पावर एंड पॉलिटिक्स कितनी डर्टी होती है ये देखकर रो अंदाज में आप हिल जाने वाले हो। एंड you will feel like जेब में अगर रखा हो कैश, सिस्टम खुद कराएगा तुमको ऐश। सो या movie is very raw and to the point, and यही रीजन है मूवी थिएटर्स में रिलीज नहीं हो सकी। आई मीन सेंसर बोर्ड के अगर हत्ते चढ़ जाती तो 2 घंटे की मूवी सिर्फ 3 मिनट की रह जाती, क्योंकि भर भर कर गाली गलोच देखने को मिलेगी, खून खराबा मिलेगा। एक सीन आएगा 10 से 15 मिनट का जिसमें सिर्फ Vikrant Massey बोल रहे हैं, जो वो बोल रहे हैं ना इतने कैजुअली अंदाज में, वो बहुत ज्यादा ब्रूटल है। His performance peaked here. In total acting सभी ने बिंदास करी है एंड सिनेमेटोग्राफी भी बहुत ज्यादा डार्क एंड सिनिस्टर वाइब वाली है। But still there are some negatives. Movie के अंदर यार सस्पेंस वाला फैक्टर मिसिंग है। इट्स लाइक खुली किताब है आपके सामने जिसके पन्नों पर खून लगा हुआ है, काफी ब्रूटल, बट जो भी प्रेजेंट किया जा रहा है you know already. So for some people जिनको क्राइम थ्रिलर में दिमाग दौड़ाने में मजा आता है उनको शायद ज्यादा अच्छी ना लगे। एंड यार जिस अंदाज के अंदर Vikrant Massey का इंटेरोगेशन वाला सीन आता है जिसमें एक्टिंग तो बिंदास है बट मूवी ऐसा फील होता है बहुत ही इजीली वहां तक पहुंच गई, कोई इन्वेस्टिगेशन हुई ही नहीं, जिसके वजह से स्टोरी का ट्रांजिशन क्लाइमैक्स आते आते तक बहुत ज्यादा वीक लगता है, जो काफी डेडली हो सकता था। Apart from that it's a good movie. अगर तुम क्राइम थ्रिलर जॉनरे में कुछ देखना चाहते हो, डिस्टर्ब होना चाहते हो, अलग ही तुम्हें चुल मच रही है, so go for it, one time watch. And जाते जाते सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। अलविदा।